परदेश दागदी फायर और दिल है तुम्हारा जैसी करीब तीन दर्जन फिल्मों में काम करने वाली महिमा चोधरी फिल्मा वनेतरी हमारे साथ हैं इसे जानेंगे आज आगरा में हैं मैं आज आगरा में आगरा में आगरा में आपका स्वागत है करवा चोध दूर बंदन क कारकरम के मादम से आप आगराम आई हैं कैसा महसूस किया आप बहुत अच्छा लगा और यहां के जो कपल्स थे उनका पार्टिसिपेशन बहुत प्यारा लगा सिर्फ लड़कियां ही नहीं मतलब वाइब्स ही नहीं हास्बिन्स भी बहुत एंथूजियास्टिक थे और अच अच्छा लगा आप करीब दो दशक पराना आपका फिल्मी कैरियर है अब महमा चौधरी को लोग देखना चाहते हैं पर देफ़त दवारा से तो कैसे कौन सी आपकी अपकमिंग मूबी हैं कहां मैरे अभी कोई फिरू नहीं की है बट उमीद करती हूँ कुछ अच्छा सा क सब्सक्राइब का मतलब यह नहीं की काटून फिल्म मिट कुड बी लाइं मैं इस टाइब की फिल्म भी हो सकती है सूपर मैं ऐसी कोई फिल्म भी हो सकती है वंडर वुमन तमाम बड़े कलाकार चोटे परदे की और आ रहे हैं तो महमा चौधरी को भी लोग चोटे पर हैंगे मैंने अपना शुरुआती चोटे परदे से किया था मैं टेलिविशन पर वीजेंग करती थी उसके बाद काफी मतलब जजिंग भी किये चोटे मिया और टिकिट बॉलिवोर बहुत सारे 3-4 चैनल पर मैंने जजिंग शोज भी किये है तो मेरा आना जाना रहा है है बट डेली सोप्स के लिए जो इंवल्मेंट चाहिए आपको जो कमिटमेंट चाहिए कम से कम 20-25 दिन महीने में मतलब 9-5, 9-5, 9-5 और आप कहीं जा नहीं सकते वो मुझे कमिटमेंट थोड़ा सा स्ट्राइफलिंग लगता है तो मैंने कोई टेलिविजन सीरियल की तरफ काफे सारी फिल्म थी एक तो डिरेक्टर के साथ जब अच्छे डिरेक्टर के साफ काम करते हैं तो आपको ऐसा ही लगता है कि मैंने बहुत कुछ सीख लिया पहली फिल्म ने तो ऑविसली मेरा पूरा लाइफ का ही डिरेक्शन एक अच्छा शुरू कर दिया और अभी भी कि दिमाग में जहन में सभी मतलब चाहे वो फिल्म से जुड़े हूए हो चाहे विदेश में हो चाहे यहां हो सब आज तक नहीं भूल पाए हैं परदेश को उसके बाद दिल क्या करे एक फिल्म थी जो मुझे बहुत पसंद है अजय और काजल के साथ परकाश ज़ा की डिर साउथ इंजिन एक्टरिस के उपर और बागबान मैं मिस्टर बच्चन के साथ काम करने को मिला तो सब की अलग-अलग रीजन्स थे कि मुझे क्यों पसंद है राजकुमार संतुशी के साथ जो लज्जा फिल्म करी उसके बाद जो डावरी के उपर वो मेरा एपिसूद था उसके बाद कई लड़कियों ने हिम्मत करके जब उनसे डावरी की डिमांड की गई शादी के दिन पे अल्मोस्ट ब्लैकमेलिंग तो और पे करते हैं जैसे लोग तो उन्हों ने अपनी बारात वापस भेज़ दी तो वहां पे मुझे एक अलग किसम का एक प्राइड फिल अगर मैं उनके साथ कर सकती हूं तो कर सकती हूं तो वहां मुझे एक अलग मजा आया तो हर फिल्म का एक अपना अपना खासियत है मेरी जिन्दगी में जो हिंदी सिनेमा है उसमें तमाम बदलाव आएं पिछले दो दसक में ऐसा कौन सा बदलाव जो आप मानती हैं को जो बनाने की सोचे नहीं सकते थे जैसे इरेक्टाइल डिस फांक्ष्ण के यूपर अभी फिल्म बनी है या फिर टॉयलिट के फिल्म बनी है यह कि आप अगर उस टाइम पर सोच तो तो वहीं पर खतम हो जाता वो सोच कि नहीं नहीं यह सब फिल्में नहीं चलती हैं इंडिया में बर आजकर लोग देख रहे हैं और फिल्म को एप्रिशियेट कर रहे हैं तो डिफरन केरेक्टर्स डिफरन फिल्म्स तो यह खास बात है आज जो नवोदित कलाकार आ रहा हैं हेलो मेश्टी के और भाग रहे हैं, उनको क्या सला देना चाहेंगी सक्सेस के लिए? वो मुझे सला दे सकते हैं, आजकल के जो लोग आ रहे हैं, वो हम लोग उसे जाधा जानते हैं, बट उनको यही है कि सक्सेस मिलना ना मिलना is all भगवान की वो होती है, लेकिन एक अपना आपको हम्बल रखना इस रेली वरी वरी ग्रेसफुल थिंग तो और वन शुद ओल्वेज बी ग्राउंड़े तो महमा चोधरी के जो समर्दक हैं, जो उनको जो दर्सक हैं, वो उनको आगने वाली फिल्मों में देख सकते हैं, आने वाली उनकी कई फिल्म में पॉर्सक बाली जो पाली वाली एक वाली झांगने एक जाँ उनकी के जो दो आखना आपको हमाने आपको तो और वीर थे जो डंकी के जो आपको भाली लनकी कि देख थेग 12ड़ा स्वाई